हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए August 2021 की Love Tarot Reading। तो इससे पहले मैं आप लोगों की रीडिंग शुरू करूं, अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, आप उसके अकॉर्डिंग भी इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के अकॉर्डिंग इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं आप लोगों के लिए August 2021 की Love Tarot Reading। तो चलिए Aquarius, आप लोगों के लिए देखें कि August 2021 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली August मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Aquarius, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं Ace of Pentacles and listening to one another. और ये दोनों ही कार्ड्स कहीं सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात करते हैं। एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि August स्टार्टिंग में या कुछ टाइम से या फिर August मंथ में आप एक नई बिगनिंग इस Relationship में या तो करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। आप एक पहल अगेन मैं कहूँगी या तो कर रहे हैं या करना चाह रहे हैं और बहुत ज़्यादा कॉन्क्रीट यू नो बेसिस पे आप ये बिगनिंग करना चाह रहे हैं। आप एक कमिटमेंट, एक स्टेबिलिटी इस Relationship में लाना चाह रहे हैं, इस Relationship को लॉन्ग टर्म के लिए चाह रहे हैं। और हो सकता है कि कुछ Aquarius पीछे कुछ टाइम से काफ़ी साइलेंट थे, काफ़ी ज़्यादा अंडर द कवर थे, जहाँ पे कोई इनिशिएटिव नहीं ले रहे थे, एक्शन नहीं ले रहे थे। और कहीं August स्टार्टिंग में या August मंथ में एक बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन, एक बहुत ज़्यादा प्यार मोहब्बत भी आप अपने Partner के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। लिसनिंग टू वन अनदर का कार्ड कहता है कि आप अपने Partner को सुनना चाहते हैं, महसूस करना चाहते हैं, उनको देखना चाहते हैं हमेशा के लिए। और देखिए यहाँ पे एंगेजमेंट का कार्ड भी कहीं सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात करता है, ये भी कहीं कमिटमेंट की बात करता है, शादी, एंगेजमेंट की बात करता है और बहुत ज़बरदस्त अगेन मैं कहूँगी एक अट्रैक्शन की बात करता है। और देखिए एंगेजमेंट के ऊपर यहाँ पे थ्री ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का भी कार्ड है। ये कार्ड कहता है कि हो सकता है आपके Partner से आपको उस तरीके का रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा या फिर सिचुएशन सर्कमस्टांसेस की वजह से एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं, या कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपकी लाइफ में एक अकेलापन है और इसीलिए शायद आप अपने Partner को ज़्यादा मिस कर रहे हैं या फिर आप अपने Partner को ज़्यादा चाह रहे हैं। आप लॉन्ग टर्म प्लानिंग करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि इतनी ज़्यादा एक अट्रैक्शन आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए एंड ऑफ जुलाई या जुलाई मंथ के लिए यहाँ पे fullness and six of pentacles के भी कार्ड्स हैं। फुलनेस का कार्ड अबंडेंट एनर्जीज़ की बात करता है और कहीं ऐसा ही आपके मन में आपके Partner के लिए प्यार दिख रहा है, अबंडेंट प्यार जिसे बोलते हैं ना कि एक कंप्लीट प्यार, कंप्लीट अट्रैक्शन आपके मन में आपके Partner के लिए दिख रहा है। और शायद इसीलिए देखिए सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि आप बहुत ज़्यादा इस Relationship के लिए गिविंग हो रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा अपने Partner के लिए इस Relationship के लिए कर रहे हैं। हालांकि हो सकता है कि सरफेस लेवल पे आप एक बैलेंस मेंटेन कर रहे हैं या करना चाह रहे हैं, बट डीपर लेवल के लिए बहुत ज़बरदस्त एक अट्रैक्शन दिख रही है। और देखिए यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी Aquarius, ये बैलेंस अगर आप मेंटेन कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है और अगर नहीं कर रहे हैं तो बहुत ज़रूरी है कि आप प्रपोर्शन में ही अपनी फीलिंग्स, अपने प्यार, अपने मोहब्बत को एक्सप्रेस करें या जो भी आपकी गिविंग वाली एनर्जीज़ हैं। यहाँ पे भी गिविंग सबके लिए डिफ़र कर सकता है, कुछ लोगों के लिए लव हो सकता है, कुछ लोगों के लिए सपोर्ट हो सकता है, कुछ लोगों के लिए फाइनेंसेस हो सकते हैं जो आप अपने Partner को ऑफ़र कर रहे हैं या शेयर कर रहे हैं। तो देखिए इन्हीं सब चीज़ों में एक प्रपोर्शन, एक बैलेंस फिर से मैं कहूँगी रखना बहुत ज़रूरी है। मैंने हमेशा कहा है जितनी भी अच्छी चीज़ हो जब वो ज़रूरत से ज़्यादा हो जाती है तो ख़राब कर देती है चीज़ों को। इसी तरीके से लव, अफेक्शन को भी आप बैलेंस्ड वे में ही रखेंगे तो काफ़ी बेहतर रहेगा। और अब देखते हैं Aquarius की आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है द मून एंड लिबरेशन। और देखिए द मून का कार्ड कहता है कि हो सकता है कुछ टाइम से या फिर जुलाई स्टार्टिंग में वो किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, उनके मन में कुछ फियर्स हैं, कुछ इनसिक्योरिटीज़ हैं, किसी चीज़ को लेके कंफ्यूजन है और कहीं क्लियरली नहीं देख पा रहे हैं। लेकिन देखिए मून के नीचे लिबरेशन का कार्ड है, तो हो सकता है कि अगस्त स्टार्टिंग में वो इन्हीं एनर्जीज से अपने आप को लिबरेट करना चाह रहे हैं, लिबरेट यानी कि फ्री करना चाह रहे हैं। और हो सकता है कि किसी लेवल पे आपके Partner ऐसा कर भी पाएँ, क्योंकि यहाँ पे मैजिशियन का भी कार्ड है। और देखिए ये लिबरेशन किसी भी चीज़ से हो सकती है, इनफैक्ट सब Aquarius के Partner के लिए डिफ़र कर सकती है। कुछ Aquarius के Partner हो सकता है कि अपने ही नेगेटिव थॉट प्रोसेस से बाहर निकलना चाह रहे हैं। कुछ Aquarius के लिए हो सकता है कि उनके Partner की कोई बिहेवियर है, कोई आदत है, उससे वो फ्री होना चाह रहे हैं।
कुछ Aquarius, मैं सबकी बात नहीं कर रही हूँ, बहुत ही कम Aquarius के लिए हो सकता है कि आपके Partner इस Relationship से ही you know बाहर निकलना चाह रहे हैं या फिर एक लिबरेशन चाह रहे हैं। अगेन कहूँगी ये बहुत कम Aquarius के Partner के लिए है, लेकिन इन जनरल देखिए एक लिबरेशन, फ्रीडम चाह रहे हैं। हो सकता है पीछे उन्होंने बहुत बंधा हुआ महसूस किया, बहुत ज़्यादा एक लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस महसूस करी। और देखिए ये भी सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ Aquarius के Partner के लिए सेल्फ इम्पोज्ड लिमिटेशंस और रिस्ट्रिक्शंस हो सकती हैं, कुछ Aquarius के Partner के लिए Aquarius आपकी तरफ से हो सकती हैं, कुछ Aquarius के Partner के लिए सिचुएशन और सर्कमस्टांसेस की तरफ से कुछ बंधन हो सकते हैं, जिनको अगेन मैं कहूँगी कि वो अगस्त में फ्री करना चाह रहे हैं, उनसे लिबरेट होना चाह रहे हैं। और देखिए ऐसा वो कर भी पा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे magician and love yourself का कार्ड है और मैजिशियन का कार्ड कहता है कि थोड़े से कंट्रोलिंग हो सकते हैं, थोड़े से मैनिपुलेटिव हो सकते हैं, थोड़े से नहीं देखिए मैं कहूँगी काफ़ी ज़्यादा डिप्लोमेटिकली चल रहे हैं और ख़ुद पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। होता है ना जैसे बच्चे, उनको क्या चाहिए वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बाकी लोग क्या सोच रहे हैं, क्या कह रहे हैं, इतना ज़्यादा बच्चे बॉदर नहीं करते। तो कहीं देखिए मैं ये नहीं कह रही कि इमेच्योर एनर्जीज़ हैं, इनफैक्ट उनकी काफ़ी मैच्योर, काफ़ी इंटेलेक्चुअल एनर्जीज़ दिख रही हैं, माइंड से ज़्यादा चल रहे हैं और फिर से मैं कहूँगी कि अपने ऊपर फोकस ज़्यादा कर रहे हैं। एंड देखिए एंड ऑफ अगस्त के लिए <clears throat> यहाँ पे knight of swords and the initial difficulty के भी कार्ड्स हैं। नाइट ऑफ सोर्ड्स बहुत ही क्लियरली मूवमेंट की बात करता है, स्पीड की बात करता है। तो या तो अगस्त एंड में या अगस्त मंथ में वो मूवमेंट चाह रहे हैं, चीज़ों को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, स्पीड चाह रहे हैं, या फिर हो सकता है कि इस Relationship से ही किसी लेवल पे मूव ऑन करना चाह रहे हैं। और देखिए यहाँ पे इस Relationship में एक स्पीड लाने वाली एनर्जीज उनकी तरफ से ज़्यादा दिख रही हैं, जिसको लेके इनिशियली कुछ डिफ़िकल्टीज़, कुछ प्रॉब्लम्स भी उनकी तरफ से रह सकती हैं या उनके लिए रह सकती हैं, बट फिर भी हर डिफ़िकल्टी को, हर प्रॉब्लम को वो कहीं फेस करते हुए दिख रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त एक क्लैरिटी लाते हुए दिख रहे हैं और थोड़े से ब्लंट, थोड़े से स्ट्रेट फॉरवर्ड भी हो सकते हैं। इन नटशेल में अगर हम देखें तो एक स्पीड चाहते हुए दिख रहे हैं, बहुत तेज़ी से कहीं आगे बढ़ना चाह रहे हैं इस Relationship में आपके साथ। और अब देखते हैं Aquarius की अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अगस्त स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं द वर्ल्ड एंड यूनिकनेस, और ये दोनों ही कार्ड्स कहते हैं कि अगस्त स्टार्टिंग में एक मिसिंग फीलिंग इस Relationship में रह सकती है। आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक कंप्लीशन चाहते हुए दिख रहे हैं, इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, और हो सकता है कि दूसरा जन उस तरीके से रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है जिसकी वजह से एक अकेलापन है, एक इनकम्प्लीट या फिर एक मिसिंग फीलिंग है।
और देखिए किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन कहीं कंप्लीशन चाहते हुए आप ज़्यादा मुझे दिख रहे हैं Aquarius, और आपके Partner की तरफ से हो सकता है अगस्त स्टार्टिंग में उस तरीके का रिस्पॉन्स ना रहे जिसकी वजह से अगेन मैं कहूँगी कि एक अकेलापन भी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और कहीं मिड ऑफ अगस्त के लिए knight of wands reverse and uniqueness के भी कार्ड्स हैं, और ये दोनों कार्ड्स कहते हैं कि कहीं you know किसी लेवल पे एक मॉडरेशन आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक रखना चाह रहे हैं। हो सकता है कि कोई जन बहुत ज़्यादा you know महसूस कर रहा है, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहा है या कोई चीज़ बहुत ज़्यादा कर रहा है, उसमें एक बैलेंस लाना चाह रहे हैं लेकिन नहीं आ पा रहा है। कहीं you know आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इम्पल्सिव भी हो सकता है, जल्दबाजी भी कर सकता है, जिसकी वजह से कुछ इश्यूज़ हो सकते हैं। हो सकता है आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक कुछ चेंजेस लाना चाह रहे हैं या फिर कुछ चेंजेस आ रहे हैं और इन्हीं चेंजेस की वजह से भी कुछ इश्यूज़, कुछ मसले रह सकते हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप ट्रैवल प्लान्स कर रहे हैं और कहीं उससे ही रिलेटेड अगेन मैं कहूँगी कुछ डिलेज़ हैं, पोस्टपोन हो रही हैं चीज़ें, लेकिन देखिए एंड ऑफ अगस्त में कहीं चीज़ें बेटर होती हुई दिख रही हैं। पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है बहुत ही छोटे लेवल पे एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आ सकती है और जो कंप्लीशन आप दोनों में से कोई एक अगस्त स्टार्टिंग में चाह रहा था उस डायरेक्शन में भी कोई छोटी-छोटी चीज़ें होती हुई दिख रही हैं। किसी लेवल पे एक कंप्लीशन आ सकता है, एक टुगेदरनेस हो सकती है, एक you know again मैं कहूँगी कि आप दोनों साथ आके फ्यूचर के बारे में सोच सकते हैं, फ्यूचर के बारे में बात कर सकते हैं। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए अगस्त 2021 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।